तो दोस्तो आज मैं सुबह सुबह अपने टेरिस गार्डन पे आया था तो मुझे लगा कि समय नौ तपा चल रहे हैं जैसे कि आपको मालूम है तो नौ तपा पे गर्मिया जादा हो जाती हैं जैसे कि आप गर्मियों के टैम में मैंने आपको अभी केर वीडियो बनाई थी तो वो रेगलर केर के साथ साथ प्लांट में कुछ स्पेशल भी केर की जुरत होती है जैसे कि आप जान रहे हैं कि नौ तपा है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको नौ तपा स्पेशल कुछ बताऊंगा प्लांट के के वारे में कि आप इतनी जादा गर्मी में भी दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जाके मेरे सबस्क्राइब कर लीजेगा और बेल आइकन को जरूर दवा लीजेगा तो चली आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो कुछ दिनों पहले मैंने आपके लिए एक स्पेशल अगर आपने अभी तक वालब वीडियो नहीं देखा है तो आप वहां पर मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर भी लिंक पिल जाएगी आपको और साथी साथ मैं आई बर्टन पर भी उसकी लिंक देदूंगा आप वहां से जाके देख सकते हैं तो आज हम बात करेंगे कि आ अब बर्साथ आजाती ही तब तो प्लांट में किसी तरह की टेंशन होती ही नहीं है वह बहुत अची तरीके से ग्रोथ करते हैं पर अभी हमें इसकी बहुत ज़्यादा की जुरूत होती है तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों इसमें वाटरिंग की मैंने आपको नोइस रखना है बिल्कुल भी ड्राय ना हो पाई इस बात का ध्यान रखिएगा इसलिए आप सुबह साम दोने टाइम वाटरिंग कीजिए और हाँ इस बात का भी ध्यान रखना है कि आप बहुत ज़्यादा खड़ी दूप में पानी मढ डाली अपने प्लांट को अगर बहुत ज़्यादा खड़ी दूप में पानी डालेंगे तो फ्यो प्रॉब्लम या शौक में जा सकते हैं तो आप इस बात का भी ध्यान रखिएगा और साथ में आपको बता देता हूं कि इस समय जैसे आप देख पा रहे होगे कि आपकी कुछ कमेंट्स आते हैं मुझे के स सबसे पहले आपको तो बोलना चाहूंगे सजेस्ट करना चाहूंगो कि आप ऐसी कोई जरू पर चेस कर लीजे मार्केट पर असानी से मिल जाती है तो अगर आप इसे परचेस नहीं कर पा रहे हैं लॉग्डाउन की चक्र में तो अगर ऑनलाइन आपके यहां शॉपिंग तो आप वहां से ऑनलाइन भी से और करके मगा सकते हैं यह लगाना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता दोस्तों क्योंकि यह यूवी रेजर प्रोटेक्टेड होती है इसे प्लांट आपका किसी भी हालत पे नहीं खराब होता है तो सबसे पहले अब हम बात करेंगे कि आप पूरे प्लांट में पानी दे देता हूं तो सुबह साम दोनों टाइम उनको बहुत अच्छी तरीके से असे मिस्टिंग करता हूं इससे होता है कि आपका जो प्लांट है वो उसका जो टंपरेचर वो बिल्कुल ठंडा बना रहता है और नाहीं इससे आपके प्लांट की ल तरीके सापको नहला देना अपने प्लांट को और आपको यह प्रोसेस सुबह शाम ही करनी है जैसे मैं शाम को पानी डालूंग अपने सारे प्लांट में तो उस टाइम पानी देने के बाद जो है मैं इसको अच्छी तरीके से फिर नहला दूँगा इसमें होता है कि पूर दिन की धूप मिलते मिलते वो एक समय आने के बाद जो है वो खराब होने लग जाएंगे या ब्राउन पर ने लगेंगी तो इस टाइम थोड़ा सा ब्लांट को सर्वाइब कराना दो बस यह सबसे तरीका है अगर आप इसको अपने प्लांट में कर लेते हैं तो आपको प् चाहनिक लिए क्या कर सकते हैं कि पकछी कुरिय ख patter नगा को दख ने यह एक कर दीजा चुछणी स्की है इसको पाफ के तरीके चलता है, आपने प्लाइट में आप मल्चिंग की प्रोसेस्स नहीं क Sun की ऺधा Hundreds पर सबसें करें तो पानी का बहुत सेंवर प्लाइब करेगा और बैर अगर अगर आप भी मेरे वीडियो देखके अगर ऐसा कुछ करते हैं तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताया करीं दोस्तों ताकि मुझे पता चले कि अगर मैं आपको कोई केर वीडियो बताये हूं तो आप भी उसका घर पर अपने अप्लिकेशन कर रहे हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो में एक लाइक जरूर कीजेगा और आप मेरे वीडियो को शेर भी कर दीजेगा अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि चाहिएगा मैं मिलता हूँ आपको नेक्स वीडियो पर किसी नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए टेक यूर आक्टर सेल्फ एन गुडबाए